हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमारे घर में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे कि हम अपनी जो भी कढ़ाई वगैरह गंदी होती है उन्हें हम आसानी से साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक अपने जो खाना बनाने के बाद जो कढ़ाई गंदी थी वो है, उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला। अगर आपके पास साबुन है तो आप साबुन भी यूज कर सकते हैं। तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि आपके जो भी दवाइयाँ खाने के बाद जो रैपर बच जाते हैं ना, ये वाला जो नुस्खा है वो मेरी दादी का है, वो राख के साथ साफ़ करती थी, इतनी ज़्यादा अच्छी कढ़ाई साफ़ हो जाती थी। पीछे वाला उन जो मतलब जो हमारी कढ़ाई का पीछे वाला एरिया होता है ना, ऐसा साफ़ होता था जैसे अंदर वाला एरिया, इतना साफ़ कर देती थी वो इसी से। तो कुछ मेरी दादी के नुस्खे हैं जो मैं आ, सब लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मैंने उनको देखा है, लाइट भी चली गई। जब भी वीडियो शूट करने बैठती हूँ तो हमेशा ऐसा होता है कि लाइट चली जाती है, तो काफ़ी देर बाद फिर आ, मुझे वेट करना पड़ता है। लेकिन मैंने सोचा मुझे वीडियो शूट करनी है, अब चली गई तो चली गई। उसके बाद आप देख सकती हैं इस तरह की पूरी कढ़ाई लग रही है, बहुत ही अच्छे से साफ़ हो गई है। आप ये ज़रूर ट्राई करके देखना, कितना भी गंदी कढ़ाई तवा कुछ भी हो, लाइट आ गई है अब। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा चमकने लगी है, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो आप ये वाला नुस्खा ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद जो भी हमारे कुकर की जो रबड़ होती है ना, जैसे हम लोग लगाते हैं कुकर में तो एक साइड से गैस निकलने लगती है, तो वो इसलिए होता है क्योंकि ये जो है ना कुकर की रबड़, इसे आप क्या करेंगे, थोड़ी देर आप इसे एक पैन लीजिए, पैन हो या कुछ भी हो, उसमें पानी भर लीजिए। उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए। इसको कम से कम पाँच मिनट तक आप डाल के रखिए इस रबड़ को, और ये थोड़ी सी फूल जाएगी। तो क्या होगा, जो हम जिस कुकर में हम लगाएंगे वो एरिया को पूरा कवर कर लेगी, बिल्कुल भी आपकी गैस बाहर नहीं निकलेगी। ठीक है, तो इससे तो आप ये वाला नुस्खा आजमा के देखना। जो भी बिगनर्स हैं उन लोगों को नहीं पता है, जो पुराने लोग हैं ना तो उन लोगों को तो पता होगा कि इस तरह से, क्योंकि हमारी जो मम्मी वगैरह है वो करती रहती हैं, लेकिन जो बिगनर्स हैं उनको नहीं पता होती हैं चीज़ें। उसके बाद ये है मेरे हस्बैंड का हेलमेट। धोने के बाद भी इसमें स्मेल सी आने लगती है, क्योंकि हम बार बार डेली तो नहीं धुल सकते हैं ना हेलमेट। तो मैं क्या करती हूँ, इसे जब भी एक दिन बाद क्या करती हूँ, हल्के से इस तरह से मैंने एक सॉल्यूशन बना रखा है जिसमें मैंने नींबू, हल्का सा शैम्पू, विनेगर डाल के इसे पूरा एक ही सॉल्यूशन तैयार कर रखा है, जो आप बॉटल में देख सकते हैं। इसे एक हैंकी में लेके इसे पूरी अच्छी तरीके अंदर से पूरा साफ़ कर दीजिए। तो मैं इसको वही साफ़ कर रही हूँ। ये उनका हेलमेट है, उसके बाद ये दूसरा आप देख रहे हैं ये मेरा है। तो ज़्यादा लगाने से इनमें एक स्मेल सी आने लगती है, जो बहुत मतलब बालों में लगाते हैं तो बालों में भी हमारे जो गंदे बैक्टीरिया होते हैं वो जाते हैं। तो आपको इस ये वाला टिप्स है वो आप फॉलो कर सकते हैं। आपके जो भी बच्चों के हेलमेट है, हस्बैंड के हेलमेट है, उनके साथ आप ये कर सकते हैं। अच्छे से मैंने ये पोज दिया है और आप पंद्रह दिन में एक बार आप अच्छे से धुल दें और सुखा दिया करें हमेशा। तो उसको क्या किया मैंने, अच्छे से साफ़ करने के बाद इसे मैंने इस तरह से अपनी जो ग्रिल है उस पर लटका दिया। पीछे का एरिया मत देखना, प्लॉट खाली पड़ा है, उसमें बहुत ज़्यादा गंदगी है, तो इसको प्लीज़ इग्नोर करना, मैं उसका कुछ भी नहीं कर सकती। तो इस तरह से मैंने जो ग्रिल है उस पर लटका दिया। उसके बाद मैंने एक डील में प्रेस बाई की थी, ये स्टीम प्रेस है और आपको मैं बताऊँ ये I think बारह सौ तेरह सौ रुपये की कुछ की मिलती है और ये मैंने डील में एक हज़ार रुपये में बाई कर ली है। सो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छी रिसीव हुई। अगर आप प्रेस बाई कर रहे हैं तो आप नॉर्मल प्रेस से ज़्यादा इस तरह की स्टीम वाली प्रेस अगर बाई करेंगे तो बहुत सही रहेगा, क्योंकि ये जो हमारे सिल्क के कपड़े होते हैं, सारे जो कपड़े उनको बिल्कुल भी जलाएगी नहीं। तो ये मुझे पाँच दिन में रिसीव हो गई थी। ये मैंने अमेज़ोन से बाई की है और ये हैवल्स की है, ठीक है। हैवल्स भी बहुत अच्छा ब्रांड है। सो आप देख सकते हैं इस तरह से पूरा इसका ये बायर है और इसमें आप, आपको एक छोटा सा ये दिया गया है मग टाइप का, ग्लास टाइप का, इसमें आप पानी डाल सकते हैं इस वाले एरिए से। तो जब मेरे हस्बैंड आ जाएंगे तो मैं इसे पास से आपको शूट करके दिखाऊंगी कि किस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से ओपन करके इसमें आप पानी डाल सकते हैं जिससे स्टीम बाहर निकलेगी, ठीक है। और ये यहाँ से आप इस, इस दोनों तरफ कर देंगे ना तो पानी का जो भी छिड़काव वगैरह करना होता है वो कर दें। आप देख सकते हैं इस तरह से हम पानी को पंप कर सकते हैं। जो भी हमारे कपड़े हैं वो बिल्कुल भी जलेंगे नहीं, कॉटन के हैं, कितना भी पतला कपड़ा हो इस पर हम प्रेस कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसमें नायलॉन, सिल्क, कॉटन सारे मोड दिए गए हैं। तो आप इसको डेफिनेटली बाई करना, बेझिझक बाई कर मतलब बिना डाउट के बाई कर सकती हैं। तो देख सकते हैं आप। और ये एक हज़ार रुपये की मुझे मिली है। अगर आप बाई करना चाहें तो मैं लिंक वगैरह दे दूँगी आपको। और उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह के जो ऑर्गेनाइज़र होते हैं तो ये ऑर्गेनाइज़र हमारे काम आते हैं। जैसे ये वाला जो बोर्ड है तो यहाँ पर मोबाइल रखने की बिल्कुल भी कोई जगह नहीं है। तो इस तरह के ऑर्गेनाइज़र मीशो पर अवेलेबल है। सेट ऑफ फोर में, सेट ऑफ थ्री में आप बाई कर सकते हैं। इनका ग्लू बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और इस तरह से आप लगा के मोबाइल रख सकते हैं अपना और अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं आराम से। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आप पूरा कर सकते हैं। एंड बहुत ही ज़्यादा ये अच्छे ऑर्गेनाइज़र, इनमें आप अगर अपना पेन, डायरी कुछ भी रखना चाहें, कुछ चीज़ें इधर उधर फैल जाती हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी नॉन मॉड्यूलर किचन है तो आप इस तरह का जो स्टैंड देख रहे हैं आप अपनी किचन में लगा सकते हैं। इस पर बहुत सारी चीज़ें हैंग हो जाती हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो भी हमारे मतलब जो कलछी वगैरह होती है, कुकर के ढक्कन वगैरह तो आप ड्रिल करा सकते हैं इस तरह से। और जब भी आप अगर स्टील का कोई स्टैंड बाई करें तो हमेशा वो बड़ा स्टैंड बाई करिए और इसकी स्टील बहुत अच्छी हो। तो आप देख सकते हैं मेरे जो बगल में रूम है, उन्होंने ये लगवाया है। तो उनका स्टैंड मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, जिसमें आप बड़े भी बर्तन रख सकते हैं, छोटे बर्तन रख सकते हैं। तो हमेशा जब इस तरह का स्टैंड आप बाई करें, एक तो आप स्टील का ध्यान रखें, ऊपर आप ये ध्यान रखें कि आपके बड़े बर्तन रख जाएँगे या नहीं। और ये लगाए मेरे रूम में। तो मैंने अभी जस्ट ही बर्तन धोए तो मैंने शूट करके दिखाने लग गई, कोई ऑर्गेनाइज़ करके नहीं दिखाए हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा जंग सी लग गई है, रस्ट लगी है बहुत ज़्यादा और इसमें कोई भी बड़े बर्तन नहीं आ पाते, बहुत छोटा सा है ये तो कभी भी छोटा नहीं लगाना, बड़ा ही लगाना ताकि आपके जो भी बर्तन है सारे इसमें आ जाएँ। उसके बाद आ, क्या नाम है जो जो पंख जो कूलर है मौसम थोड़ा सा चेंज हो गया कूलर चलाना बिल्कुल बंद कर दिया है। तो मैंने बाहर की तरफ़ ये रख दिया मेरे ऊपर पार्सल रखे हुए थे। और तो मैं आपको ये कूलर के बारे में दिखा रही हूँ तो कूलर को मैंने इस तरह से पूरा अच्छी तरह से पैक कर दिया ताकि इसमें कोई डस्ट वगैरह नहीं जाए। अंदर जब डस्ट वगैरह चली जाती है ना देखो फिर भी ये कपड़ा लगाने के बाद आप देख सकते हैं फिर भी इसमें हल्की हल्की सी डस्ट आपको दिख रही होगी। और ना लगाऊँ तो कितनी ज़्यादा डस्ट पहुँचेगी। तो पार्सल तो मैंने इसके ऊपर रख दी है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.